यह ने मश्कार दोस्तों सो आगे थी आप से भी का ठाकोजी टेक्निकल में आप भी टिक टोक पर वीडियोज बनाते हो बट आपके जो वीडियोज की वीडियोज आते हो वो आते हैं दोसो, धाईसो, तीनसो लाश्ट जाता है बट उससे ज़्यादा व्यूज नहीं जाते हैं तो गाईस आपको बता दू कि आपका टिक टोक जो एकाउंट है वो टिक टोक ने फ्रीज कर रखा है तो आप उसे कैसे अनफ्रीज कर सकते हो बहुत सिंपल मेथड़े अगर आपको भी करना है कि कैसे आप अपने टिक टोक एकाउंट को अनफ्रीज कर सकते हो तो ये वीडियो शुरू से लिएका लाश्ट तक ज़रू देखिएगा तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा बहुत सारी लोगों को पता होगा कि टिक टोक एकाउंट क्यों फ्रीज किया जाता है फिर भी मैं आपको बताना चाहूंगा कि हाँ टिक टोक एकाउंट क्यों आपके फ्रीज किये जाते हैं तो कई बार क्या होता है कि आप खुद के content TikTok पे upload करते हो मतलब 10-20 TikTok पे वीडियोज बनाकर upload किया फिर क्या होता है कि यहाँ पे आपके views आते हैं 200-300 views आते हैं तो यहाँ पे आपको बता दू एक starting में हर किसी के साथ होता है या फिर बोले तो YouTube पे या फिर बोले तो TikTok पे अगर आप स्टार्टिंग में 10-20 वीडियोज अपलोड करते हो तो यहाँ पे हर किसी के साथ वैसा ही होता है कि यहाँ 500-200-300 views आते हैं 10-20 like मिलते हैं और क्या होता है उसी time आप TikTok यूज करते रहते हो और कई बार क्या होता है कि आप देख लेते हो TikTok पे इस बंदे का तो 1 million like है तो वो क्यों तो यहाँ पे वो क्या करता है कि किसी movie का clip डाउनलोड करकर वो TikTok पे अपलोड कर देता है और उसी वीडियो पे मिलता है उसको 1 million like या फिर बोले तो 2 million likes मिल जाते है और आपके mind में क्या चलने लगता है भाई इसके तो account पे 1 million followers हो गए और साथी साथ यहाँ पे 1 million likes भी आ रहे है चोलो मैं भी क्या करता हूँ कि YouTube से कोई भी वीडियो डाउनलोड कर लेता हूँ और यहाँ पे TikTok पे अपलोड कर देता हूँ बट यहाँ पे कई बार क्या होता है कि आप उस जहांसे में आकर आप YouTube से करते हो वीडियो को डाउनलोड और फिर TikTok पे कर देते हो अपलोड जो की TikTok के community guidelines के खिलाफ होते है उसके कारण वीडियो कर दिया जाता है remove और आपके TikTok एकाउंट पे आज़ाता है एक strike और उसके बाद आपके एकाउंट को कर दिया जाता है freeze फिर आप क्या करते हो आप अपने face वाले वीडियो डालते जाते हो फिर आपके जो हैं views वो नहीं आते हैं तो इसी के कारण आपक को क्या करना है सबसे पहले आप चलिए हम जान लेते हैं कि अपने TikTok एकाउंट को कैसे unfreeze किया जाता है तो इसमें मैं आपको two steps बताने वाला हूं तो सबसे पहले step मैं आपको बता देता हूं तो सबसे पहले आपको क्या करना है अपने TikTok एकाउंट को open करना है open करने के बाद आपको three dots पे click करना है उसके बाद आपको report एक problem में जाना है उसके बाद आपको यहाँ पे problem को report करना है तो इसमें क्या लिखना है आपको simply आपको type कर देना है कि हाँ मैं इतने दिनों से videos को मतलब upload कर रहा हूँ तो हमें एक motive मिल जाएगा कि हाँ अब चलो यहाँ पे tik-tok पे videos upload करकर डाले तो यहाँ पे किसी कारण वस्प मेरा tik-tok account को freeze किया गया था बट यहाँ पे वह गलती में repeat नहीं करूंगा अगर आप हमारी tik-tok account को unfreeze करते थे हैं तो यह तो पहला step हो गया आपको जाकर इस तर willing process है तो आपको करना क्या है अगर आप ऊपले picture esteaus है तो playstore से demonstration में जाएंगे उस अप को open करेंगे tik-tok light को open करेंगे IT को को नहीं open करेंगे ध्यान रखे इस बात प्रीटाव इमेल आईडी दोनों मेंशन करना है क्योंकि अगर आप टिक टॉक पर रिपोर्ट करते हो तो उन्हें तो पता है कि हाँ इस बंदे ने रिपोर्ट किया इस बंदे ने टिक टॉक का आईडी टिक टॉक का आईडी यह है इस बंदे का बट यहाँ पर आप इस पर रिपोर्ट क किया जाएगा यानि कि अगर आपका जेन्मीन चीजें होंगी अगर आप जेन्मीन अप्लोड करते हो जेन्मीन वीडियो अप्लोड करते हो टिक टॉक पे तभी आपका टॉलिकेट कॉंटेंट को यूज करते हो जैसे कि यहाँ पे अप्लोड करते हो जैसे आप दूसरे किसी क हो वहीं रखना है और उसके बाद रिपोर्ट किजिए दोनों स्टेप किजिए उसके बाद आपका एकाउंट 110-110 परशेंट अनफ्रीज कर दिया जाएगा अगर हमारा वीडियो पसंद आदा वीडियो को लाइक करें शेयर करें साथी साथ कोमेंट बॉक्स में बताए कि कैसा लागा आपको ये वीडियो अगर कोई भी प्रोब्लम होता है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फोलो कर ले आप हमसे बात कर सकते हैं साथी साथ अगर आप हमारे चैनल पर नहें आए तो चैनल को सब्सक्राइब एंड डूनोट फ़रेट टो प्रेस डाबेल लाइकर फिर मिलें गया गलाइक बीडियो में अपको ये जाहीं दूने मारा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब प्रोब्लम होता है